हेलो फेंट्स वेलकम बेख टो माई चैनल रियल वान घ्रू पलगर और आप सब क्या से रोग आई होग आप लोगों के तरह आज ही मैं एक नया वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए जो बहुत खायदे मन होगा और आप लोगों को उसे बहुत बेनिफिट होने व तो आज मैं आप लोगों को इस टॉपिक पर बात करने वाली हूं की पानी पीना चैए कैसा पीना चाहिए गरम पीना चैए ठंडा पीना चैए या क्यूं पीना चैए इसका रेजन मैं बताने वाली हूँ तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना और इससे फाइदा उठ जो भी बेनी फिट होगा आप लोगों को तो आप लोग फुद समझेंगे मेरे बताने से नी समझेंगे लिखिया आप जब पीएंगे पुद प्राइल करेंगे तो आपको फुद समझ भी आएगा कि पानी हमारे लिए कितना जबुए है तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम यह पानी हमारे लिए फूरी बाड़ी में पानी हम लोगों के लिए पानी के साथ मिक्स होकर ही दोड़ता है तो इसलिए बलड सर्कुलेशन के लिए हम लोगों के लिए पानी बहुत ही ज़ुती है पानी कैसा हम लोगों पीना चाहिए हम लोगों को बहुत जादा थंडा पानी नहीं पीना चाहिए हम लोगों को मैं जानती हूं आदत होती है सकी कुछ लोग बैठी भी फीना पसंद करते हैं दूर बहुत तो आप जादा को अच्छी आदत को प्नान चाहिए तो थोड़े दिन में वो अगए बदल सकती है अगर आप चाहेंगी तो कुछी आदत कोई वे आप में आपनी ही बदल सकते हूं तो आपनों से रिप्ष्ट करना चाहूँगी कि चाय कॉफी, सुवर अपती ही चाय कॉफी नपी के एक गलास गुल्गना पानी पीचिए और गुल्गने पानी में आप नीबू भी निचोड़ के डाल सकते हैं वो भी हमारी बोड़ी बहुत अच्छा होता है और शेह काल सकत को अच्छा होता है को यि परपर गल चाय कार से बुल्गने पानी से जल्दी के य्थम उसमें खल भी हम लुझने-डीन, श्रब गॉन पानी से जल्दी पना हो ज29s, वह ज्म हो जतना तो इस बाल कि ऌनगमा की जाता है वह ज़्ल्गने पानी से जल्दी पर लेता है, उसमह नचे इन के तरकर खुश्चे में हम लोगों को ग defensory अच्छे चीजे नहीं को सवस्वाइब ऐ।क वीछे एच्छे चीज दो कोई अच्छे उस में अदू खान फायदा करता है कुछ फायदा कि ऐसी भी जा खौने के वाड़ कर तक ब मुझे तो भाउस वी तॉन्हा साफ हो जाता है। धूर्ट वेक होता है। अगर restriction आपका जो लिवर ते रहता है में तो तीच कते हैंがे तॉर्ट रहता है ता बोज़ाता है कि बहुत जादा थंड़ा पानी हम लोगों पीना चाहिए और मुश्ली जैसे फ्रिज का पानी ने पियें, अगर आप भड़े का पानी पी रहें तो उससे ज्यादा बेटर है अगर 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 फिच का पानी पीली रहें तो लेकिन सुबह अगर आप पीते हैं गुर्बना पानी तो आप फायदा मोले वाला है अगर पानी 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 पीना बहुत जरूरी हैं और दिया भी गुल्बना पानी पीना भुचाव भुचाव रही है है और इसके अलाबस पानी आपको ऐसे ही एले तरिया को पीना चाहिए लेकिन गुर्वना पानी अगर आप पीते हैं तो अगर पीते हैं तो पुछ ज़दा आपकी बोडी को फादा होने बाला है और इसके अलाबा नीपू डालके तो आप अपनी पी सकते हैं बानी में और भी कई चीज़ें आती हैं अपने खूते हैं और पी जैसे एक प्विल का जुख सा है वो भी एक चमज डालकर आप उसमें सिर्का आता है उसको आप एक चमज डालके अपनी वाटर में ठीच ते हैं तो इससे आपको जयाता पानी कीते हैं थाज़ते रहने से आपको दिएड्रेशन भी नहीं होता है कि क भूं में कमीज ही हम लोगो कि पानी करें जब भी हम लुगों के बूटिंग कमी होती है तो लार बनना बन्प्ति हो जाती है सिह कि आपको मैं शाथ बूझना बानी प्लआती रही और अगर मुझमे लार बंती नहीं अगर आप पानी कम चीएंगे तो पानी की विजये से ज्यादा तर आपके मूह में लार बना बन जाएगी और जब भी ड्राहिटरेशन बहुता है तो यही रीजन होता है कि हम लोग बिक पढ़ जाते हैं बिल्कुल चक्कर आने लगते हैं कि में लोगाने में मूझे लगता है खाना खाने में दो वड़ेकर में कोम बना किसी वजये से वजये थिवादा है तो आप लोग गरम पानी अगर पीते रहते हैं तो आशा है कि काम तुछ तो बल्कुल स्वस्त बने नहींगे और इसको ट्राइ करके देखिएगा अगर आप गरम पानी पीते रहेंगे तो वह मठापे सब तुर हो जाएंगे दीरे दीर महीने में आप देखेंगे कि आप गरम पानी पीने से आपके दीरे देरे बहुत हलकी पड़ रही है और खाना भी जल्दी हजम हो रहा है और सबसे ही बुड़ी बात यह है कि जो लोग बात्रों में बैठके से बहुत देर लगाते हैं तो उनके लिए बहुत जरूरी है बिलकुर राम बाण है गुल्बना पानी पीते हैं जैसे दो-तीन दिन से आप जा रहे हैं और अगर आप फ्रेश नहीं हो पा रहे हैं ऐसे उठके चले आ रहे हैं तो उनके लिए बिलकुर राम बाण दबाए आप करके देखिएगा एक बार दो-तीन बार अगर अगर आप उसको पी रहे हैं आप पानी पीजिए एक बिलास डेली तो आप बिल्कुल फ्रेश आपकर लिवर बिल्कुल सही रहेगा और जो आथों में हम लोगों कहाना नहीं पचपाता है तो अगर आप गुंगना पानी पी रहे हैं तो वह खाना बहुत अच्छे से पचता है तो आशा है आपको करें और इस गरम पानी को इस्टार्ट करिए देखें आपको बहुत ज़्यादा होगा ओगे थैंक्यू सो मच वीडियो देखने के लिए बाइबाइ और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हों तो प्लीज चैनल को जोईन कर लेना और मैं ऐसे ही अच्छे टिक्स आप लोगों